हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Lord Buddha study centre Dharha के यूट्यूब चैनल में। आज मैं सुरेंद्र कुमार आप सभी के साथ शेयर करूंगा KHAN SIR का जो प्रैक्टिस सेट आया है, उसी से प्रैक्टिस सेट संख्या हो जाएगा आपका पाँच। इससे पहले आपको मैं चार सेट तक ऑलरेडी अपडेट दे रखा है, यदि नहीं देखे हैं तो आपको इसका वीडियो प्लेलिस्ट के माध्यम से मिल जाएगा। और यदि इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइएगा, वहां आपको मैं इसका पीडीएफ प्रोवाइड करवा देता हूं। तो आज का वीडियो जो होगा उसमें आपके साथ मैं सबसे पहले मैथ्स रीजनिंग के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि इससे पिछले वीडियो में भी मैं चर्चा किया था कि आप इसका जो मैथ्स रीजनिंग है खास करके उसको कम से कम ये सबको एक बार आप ट्राई करके ज़रूर देखिए, यदि आप पूरा इसका प्रैक्टिस नहीं करते हैं ये सब, लेकिन एक बार आप ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि ये सब में क्या है कुछ न कुछ लॉजिकल क्वेश्चन दिया गया, कुछ न कुछ आपको सीखने को मिलेगा। चलिए क्वेश्चन को टिक आउट करते हैं। देखिए सबसे पहले आपका इकतालीस नंबर क्वेश्चन, इसको एक बार आपको अच्छी तरह ज़रूर देखना। चलिए आगे जो हो जाएगा ये बयालीस भी हो जाएगा आपका, इसको भी ट्राई कीजिएगा। आगे चलिए कुछ आगे आप देखते हैं और देखिए, और सब आपका क्वेश्चन सिंपल दिया हुआ है, मतलब उतना कहने का मतलब ये हुआ उतना आपको दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। और देखिए ये आप अड़तालीस नंबर क्वेश्चन, इसमें देखिए आपको यहाँ मिस कर दिया गया है, यहाँ आपको जीरो लिख के बनाइएगा तब आपको बनेगा। यहाँ आपको जीरो छोड़ दिया गया है, यानी R cube plus S cube बराबर जीरो होगा, तब आपसे ये क्वेश्चन बनेगा। और उनचास नंबर क्वेश्चन बहुत ही तर्कपूर्ण है, बहुत ही तर्कपूर्ण है, इसको आप एक बार ज़रूर कीजिएगा। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। आगे क्वेश्चन नंबर अब आ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर देखिए ये आपको अंठावन हो जाएगा, इसको भी आपको क्या करना है, ट्राई करना है। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर देख लीजिए तिरसठ, तिरसठ प्रश्न संख्या, ये भी देखिए आसान ही है, लेकिन इसको भी आपको क्या करना है, एक बार ट्राई जरूर करना है। अगला क्वेश्चन नंबर आ जाते हैं अब चौंसठ, चौंसठ भी देखिए, चौंसठ वैसे आप इसके बारे में आपको जानकारी है तो आप एक बार में बनेगा, नहीं तो आप इसको गलत जरूर करेंगे। पहली बार जब बनाएंगे तब गलत करेंगे, इसीलिए यदि विशेष जानकारी है तब आप बिल्कुल इसको सही करेंगे, नहीं तो अन्यथा गलत आपसे हो सकता है। इसीलिए मैं कहूँगा ये सब क्वेश्चन को ट्राई कीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर आते हैं, देखिए ये क्वेश्चन नंबर अड़सठ, अड़सठ भी ऐसा ही क्वेश्चन है, थोड़ा तर्कपूर्ण है, अड़सठ हो गया। और आ जाइए अगला क्वेश्चन नंबर सत्तर देखिए, ऐसा क्वेश्चन आप देखते होंगे, ऐसा क्वेश्चन में टाइम ज़्यादा लगता है, इसीलिए मैं कहूँगा ये सब क्वेश्चन आप पूरा सेट नहीं बनाएंगे चलेगा, लेकिन ये सब क्वेश्चन को एक बार आपको अच्छी तरह से ट्राई करना है, ताकि ये सब क्वेश्चन आपको लॉजिकल है, आपको सीखने को मिले, इसीलिए। चलिए अब कुछ रीजनिंग्स के बारे में चर्चा करते हैं। दोस्तों जैसा कि आप जानते होंगे होंगे कभी एनटीपीसी का एग्जाम चल रहा है तो उसमें क्वेश्चन क्या है, कुछ आप देखते होंगे कि उसमें क्वेश्चन इस तरह से दिया रहता है, यानी कथन कारक थोड़ा टाइप का ज़्यादा क्वेश्चन रहता है। जैसे देखिए आपको क्वेश्चन नंबर 78 ऐसा क्वेश्चन ज़्यादा आ रहा है, तो ये सब क्वेश्चन आप एक बार रीजनिंग बना लीजिएगा। 79 ये भी क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आते हैं, देखिए ये आपका 80 क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 80 है, इसको भी ट्राई कर लीजिएगा। अब देखिए रीजनिंग उतना इसमें टफ नहीं दिया है, लेकिन ये सब आपको जो मैं बताया ये सब थोड़ा टफ है, तो इसको आप एक बार, क्योंकि इस सब में आपको लॉजिकल क्वेश्चन दिया हो। देखिए ये सब सिंपल क्वेश्चन है, ये सब आप एक बार में इसको देखिएगा, लगभग लगभग बन जाएगा ये सब क्वेश्चन। चलिए आगे क्वेश्चन नंबर जो है उसमें मैं चर्चा कर देता हूँ। अगला क्वेश्चन नंबर देख लीजिए, एक बार देख लेते हैं, हो जाएगा नब्बे। क्वेश्चन नंबर आते हैं नब्बे, नब्बे इक्यानवे, ये दोनों को भी क्या कीजिए आप ट्राई कीजिएगा, इसे सिंपल है लेकिन एक बार जरूर कीजिए। अगला क्वेश्चन नंबर आते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका हो जाएगा 94। देखिए 94, 94 भी देख लीजिएगा, 94 ये। अगला क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर देखिए अब जो है आपका, देखिए ये क्वेश्चन नंबर आपका हो जाएगा 99। और आज का लास्ट क्वेश्चन जो है ऐसा क्वेश्चन 100 नंबर, ये सब क्वेश्चन एक बार ट्राई कीजिएगा दोस्तों। अब चलिए इस वीडियो में खास करके आपके साथ मैं ये सब जो शेयर किया, तो ये सब क्वेश्चन आपको सीखने वाला है, तो मैं कहूँगा साथियों एक बार इसको आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए खास करके इस वीडियो में आपके साथ मैं चर्चा कर रहा हूँ जनरल अवेयरनेस का। इसमें जो दिया गया है जनरल अवेयरनेस जी के जी एस और करंट अफेयर, इसके बारे में चर्चा करता हूँ। चलिए एक नंबर क्वेश्चन से करते हुए आगे चलते हैं। सबसे एक नंबर आपका क्वेश्चन कहता है विद्युत ऊर्जा व्यय की वाणिज्यिक मात्रक क्या है? इसका तो आप आंसर जानते होंगे, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, किलोवाट घंटा, किलोवाट घंटा इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक का आंसर एक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर दो दिया गया है, वायुमंडल में हवा के अणुओं द्वारा प्रकीर्णन के बाद सूर्य के प्रकाश का रंग कैसा होता है? तो साथियों आंसर इसका क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर दो का, देखिए दो का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन तीन, यानी नीला हो जाएगा। क्या हो जाएगा? नीला हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर तीन, आपूर्ति पक्ष का अर्थशास्त्र किस पर अधिक जोर देता है? तो देखिए किस पर अधिक जोर देता है। तीन नंबर का उत्तर हो जाएगा आपका क्वेश्चन आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यानी निर्माता। किस पर जोर देता है? तो निर्माता पर। अगला क्वेश्चन है चार नंबर, नौकरशाही के सिद्धांत के संस्थापक जनक कौन थे? तो चार नंबर का आंसर हो जाएगा, इसका आंसर दो हो जाएगा, यानी मैक्स वेबर। अब ये जो मैक्स जो वेबर है दोस्तों, ये जर्मन, यानी जर्मन के समाज वैज्ञानिक थे। क्या है? जर्मन के समाज वैज्ञानिक हैं ये मैक्स वेबर। क्वेश्चन नंबर पाँच, संयुक्त राष्ट्र संघ कब अस्तित्व में आया? क्वेश्चन नंबर पाँच का उत्तर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर तीन, उन्नीस सौ पैंतालीस में ये अस्तित्व में आया। अब दोस्तों आपके साथ मैं कुछ चर्चा कर लेता हूँ इसके बारे में डिटेल से, तो आप ध्यान से सुनिएगा। तो ध्यान से आप एक बार सुनिएगा। दिया गया है संयुक्त राष्ट्र संघ, सॉरी संयुक्त राष्ट्र संगठन यूएनओ एक अंतर सरकारी संगठन है। अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा देने के लिए इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को की गई थी। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद, ध्यान सुनिएगा, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद किसी अन्य संघर्ष को रोकने के लिए इसकी स्थापना League of Nation, League of Nation के स्थान पर की गई थी। लीग ऑफ नेशन के स्थान पर इसका स्थापना किया गया था। अगला क्वेश्चन नंबर देखिए छः, कौन सा राज्य फलों सब्जियों के एमएसपी तय करने वाला पहला राज्य बन गया है? एमएसपी को तय करने वाला पहला राज्य, तो इसका देखिए आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर दो, केरल। केरल आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात, फ्रांसीसी क्रांति किस वर्ष हुई थी? फ्रांसीसी क्रांति किस वर्ष हुई थी? तो सात नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपको तीन, यानी सत्रह सौ नवासी, सत्रह सौ नवासी। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन नंबर हो जाएगा आपका आठ, दिया गया है वंदे मातरम गीत किस पुस्तक से लिया गया है? ये आप जानते होंगे आंसर। क्वेश्चन नंबर आठ का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, आनंद मठ से लिया है। कहाँ से लिया गया है? आनंद मठ। अब दोस्तों वंदे मातरम के रचयिता कौन है? तो वंदे मातरम के रचयिता हैं आपको बंकिम चंद्र चटर्जी। और देखिए ये जो है बंकिम चंद्र चटर्जी, इनके द्वारा ये वंदे मातरम क्या-क्या लिखा गया, और ये अठारह सौ बिरासी ईस्वी में लिखा गया। ये अठारह सौ बिरासी ईस्वी में लिखा गया आपको वंदे मातरम गीत। और देखिए ये आपको आनंद मठ से लिया गया। यह बंगाल माता यानी देवी के रूप में प्रस्तुत करने के लिए लिखा गया था। और देखिए दोस्तों ये जो ये कविता है बंगाली और संस्कृत में लिखा गया था। किसमें लिखा गया था? तो बंगाली और संस्कृत में लिखा गया था वंदे मातरम। अगला क्वेश्चन देखिए नौ नंबर, जीका वायरस का वाहक कौन सा मच्छर है? अब देखिए जीका वायरस का वाहक मच्छर कौन सा है, चलिए इसका आंसर जानते हैं। नौ नंबर क्वेश्चन का आंसर जीका वायरस। तो देखिए आपको दिया गया है इसमें चार ऑप्शन, आंसर क्या होगा? तो देखिए नौ नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी एडिस। कौन सा मच्छर है? एडिस मच्छर। अगला क्वेश्चन नंबर दस, जड़ आवरण किससे उत्पन्न होता है? जड़ आवरण किससे उत्पन्न होता है? तो ये क्वेश्चन का आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। क्या आंसर होगा? आंसर हो जाएगा आपको दो, कैली, कैलिप दिया गया इसका आंसर कैली ट्रोजन, कैलिप ट्रोजन इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। अगला क्वेश्चन है, विलगित प्रोटीन की पहचान हेतु पोषक, सॉरी दोस्तों शोषक, शोषक दिया हुआ, शोषक तकनीकी क्या है? शोषक तकनीकी क्या है? तो ग्यारह का आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा दो, यानी पश्चिमी शोषक आंसर हो जाएगा, पश्चिमी शोषक इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन नंबर बारह, गुणसूत्रों की आकृति विज्ञान का अच्छी तरह से अध्ययन किससे किया जाता है? बारह नंबर का आंसर आपको इसे हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, मध्यावस्था में। क्या हो जाएगा? मध्यावस्था में। अगला क्वेश्चन नंबर तेरह, क्यूरी किसकी यूनिट है? क्यूरी किसकी यूनिट है? तो इसका आंसर वैसे आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, रेडियो धर्मिता की। आंसर क्या हो जाएगा? रेडियो धर्मिता की ये क्या है? यूनिट है। तेरह का आंसर एक। अगला क्वेश्चन देखिए, अग्निशमन के लिए हम किसका प्रयोग करती है, करते हैं? अग्निशमन के लिए किसका हम प्रयोग करते हैं? तो आइए दोस्तों इसका आंसर जानते हैं। तो चौदह नंबर का आंसर हो जाए आपको ऑप्शन नंबर सी, यानी कार्बन डाइऑक्साइड। और दोस्तों आग को जलाने के लिए कौन सी गैस की आवश्यकता होती है? तो ऑक्सीजन। ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। ओ टू की आवश्यकता आग जलाने के लिए और बुझाने के लिए आपसे पूछ दिया जाए तो कार्बन डाइऑक्साइड, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड क्या होता है? भारी होता है। अगला क्वेश्चन, क्वार्टर्ज का रासायनिक नाम क्या है? क्वार्टर्ज का रासायनिक नाम क्या है? इसका आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, सोडियम सिलिकेट। क्वार्टर्ज का रासायनिक नाम सोडियम सिलिकेट। अगला क्वेश्चन, पर्वतों की लगातार श्रृंखला कौन सी है जिसकी उत्पत्ति भारत की सीमा सॉरी समुद्री सीमा के लगभग समानांतर है? तो किसकी सीमा समुद्री सीमा के समानांतर लगभग है? तो सोलह का आंसर वैसे हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर चार। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर चार आंसर हो जाएगा, यानी पश्चिमी घाट। अगला क्वेश्चन है, दिया गया है थोरियम का सबसे बड़ा भंडार कहाँ है? थोरियम का जो सबसे बड़ा भंडार है इसका आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, यानी भारत। किस देश में है? भारत में है। अगला क्वेश्चन आते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह। अठारह नंबर दिया गया है, देखिए अठारह नंबर क्वेश्चन आपको है, निम्नलिखित में से किस तकनीकी दिग्गज को फॉर्ब्स की विश्व की सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता 2020 की सूची में पहला स्थान प्राप्त हुआ? तो किसको पहला स्थान मिला है? तो क्वेश्चन नंबर अठारह का आंसर जानते हैं दोस्तों। अठारह का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक, यानी सैमसंग। किसको? सैमसंग को प्राप्त हुआ। अगला क्वेश्चन है आपका उन्नीस नंबर, निम्नलिखित में से ब्लेड रनर के नाम से कौन जाने जाते हैं? ये क्वेश्चन आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ब्लेड, ब्लेड क्या है दोस्तों? ब्लेड रनर के नाम से कौन जाने जाता है? तो देखिए इसका आंसर होगा आपका क्वेश्चन नंबर उन्नीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी ऑस्कर, ऑस्कर कार्ल पिस्टोरियस। क्या है? Oscar Carl Pistorius. और देखिए दोस्तों इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। तो देखिए ये जो है दक्षिण अफ्रीका के तेज धावक है। ये क्या है? ये है आपको दक्षिण अफ्रीका के तेज धावक। और चलिए इसके बारे में कुछ जानते हैं। वर्ष 2012 के ग्रीष्मकालिक ओलंपिक में दोनों पैरों से दिव्यांग धावक के रूप में ओलंपिक में भाग लेने वाला पहला प्रतिभागी बना। यानी ओलंपिक में दिव्यांग जो था दोनों पैरों से ये पहला प्रतिभागी बना, उसमें क्या भाग लेने वाला। और देखिए पैरों यानी बिना पैरों पर सबसे तेज दौड़ने वाला व्यक्ति का नाम इसने अपना नाम पहला स्थान प्राप्त किया। अब देखिए कृत्रिम पैर, लेकिन इसके पास क्या था, कृत्रिम पैर के कारण आगे निकला, यानी विकलांग होते हुए भी प्रथम स्थान बना इसका। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 20 का आंसर दिया गया है, गृह मंत्रालय द्वारा संचालित एफ सी आर ए का विस्तारित रूप क्या है? एफ सी आर ए का विस्तारित रूप क्या होगा? तो 20 नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा दोस्तों, आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, फॉरेन कंट्रीब्यूशन और दिया गया है रेगुलेशन एक्ट। ये आपका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। अगला क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, इनमें से कौन सी एक मौलिक इकाई नहीं है? मौलिक इकाई नहीं है, तो इक्कीस का आंसर चलिए जान लेते हैं, हो जाएगा आपका आंसर ऑप्शन नंबर चार, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा, यानी क्यूबिक मीटर। ये आपको क्या है, मौलिक इकाई नहीं है। अगला क्वेश्चन बाईस दिया गया है, कौन सा बायोमास ऊर्जा का उदाहरण नहीं है? बायोमास ऊर्जा का उदाहरण नहीं है। साथियों आपका आंसर हो जाएगा बाईस नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपका तीन नंबर ऑप्शन, यानी क्या हो जाएगा, परमाणु ऊर्जा। अगला क्वेश्चन तेईस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा किसान के लिए कल्याणकारी योजना नहीं है? कौन सा किसान के लिए कल्याणकारी योजना नहीं है? तो तेईस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। क्या हो जाएगा? तीन हो जाएगा। राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना, राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना। अगला क्वेश्चन नंबर चौबीस, राजनीति में धर्म कभी अलग नहीं हो सकता है, यह शब्द कहन यानी किसने कहे, ये शब्द किन्होंने कहा? चलिए जा आंसर जानते हैं चौबीस नंबर का। दोस्तों कभी-कभी क्या होता है, कुछ क्वेश्चन का आंसर आप सोच नहीं सकते, वही आंसर होता है। और ये भी आप जानते होंगे, वैसे नहीं जानते हैं तो आपको भी आश्चर्य लगेगा कि ये आंसर बिल्कुल कैसे होगा। चलिए इसका आंसर आपको मैं बता देता हूँ, आंसर हो जाएगा आपको महात्मा गांधी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की ओर आते हैं, क्वेश्चन है आपको, शिक्षा का अधिकार अधिनियम भारत में कब लागू हुआ? शिक्षा का अधिकार अधिनियम भारत में कब लागू हुआ? तो चलिए इसका आंसर जानते हैं। आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर दो, यानी 2009। इसका आंसर क्या हो, 2009 में ये क्या हो गया, संसद में पारित हो गया। और ये जो दोस्तों एक अप्रैल 2010 को यह भारत के जम्मू कश्मीर को छोड़कर, जम्मू, भारत के जम्मू कश्मीर को छोड़ करके ये क्या हुआ, जम्मू कश्मीर के छोड़ के सभी राज्यों में 6 से 14 वर्ष के बच्चों को यानी प्राथमिक शिक्षा जो है अनिवार्य किया गया। 2010 में किया गया, लेकिन ये अधिनियम 2009 में ही लागू हुआ। अधिनियम 2009 में लागू हुआ और ये कब से लागू हुआ पूर्ण तरह, पूर्ण तरह आपको लागू हो गया एक अप्रैल 2010 से, जम्मू कश्मीर को छोड़ के। अगला क्वेश्चन, तीन ओर से महासागरों से घिरे हुए भूभाग को कहा जाता है, तो क्या कहते हैं तीनों ओर से सागरों से घिरे हुए भूभाग को? तो चलिए इसका आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, प्रायद्वीप कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रायद्वीप। अगला क्वेश्चन सत्ताईस नंबर, केरल के सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार अच्युत चांद पुरस्कार 2020 के लिए किसको चुना गया? अच्युत चांद पुरस्कार किसको चुना गया? तो इसका आंसर क्या होगा? तो आंसर आपको हो जाएगा सत्ताईस नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। चलिए तो देखिए इसका आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, पॉल जाचरिया। क्या हो जाएगा? पॉल जचारिया। आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। अगला क्वेश्चन, लोकतंत्र का सबसे बुनियादी परिणाम क्या है? लोकतंत्र का सबसे बुनियादी परि-, परिणाम क्या है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, यानी नागरिकों के प्रति जवाबदेही। नागरिकों के प्रति जवाबदेही ये लोकतंत्र का सबसे बुनियादी परिणाम है। अगला क्वेश्चन नंबर हो जाए आपका option number, sorry question number हो जाएगा आपका उनतीस, India wings freedom, India wings freedom किसकी आत्मकथा है? अब दोस्तों ये क्वेश्चन आप कंफ्यूजन होते रहता है, तो इसका आंसर चलिए जानते हैं। आंसर आपको हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर एक, यानी अबुल कलाम आज़ाद। क्या हो जाएगा आंसर? अबुल कलाम आज़ाद इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। अगला क्वेश्चन जानते हैं तीस नंबर क्वेश्चन आपका है, क्वेश्चन हो जाएगा, देखिए क्वेश्चन हो जाएगा, लोकसभा में उचित प्रतिनिधित्व के लिए राष्ट्रपति दो सदस्यों को नामित किया जाता है? निम्न में से किस समुदाय के रूप में है? दोस्तों दो एंग्लो इंडियन, इसका आंसर क्या होगा? आंसर हो जाएगा दो एंग्लो इंडियन को क्या करता है लोकसभा में राष्ट्रपति क्या करता है? नामित करता है। अब देखिए एक क्वेश्चन यहाँ आपको मैं एक्स्ट्रा बता रहा हूँ, लोकसभा में राष्ट्रपति दो एंग्लो इंडियन को क्या कर सकता है? उसको नामित कर सकता है। और राज्यसभा में यही क्वेश्चन पूछ दिया है कितने यानी कितने लोगों को नामित कर सकता है राष्ट्रपति राज्यसभा में, तो राज्यसभा कहेगा तब बारह, लोकसभा कहा तब आपको दो हो जाएगा, दो एंग्लो इंडियन। अगला क्वेश्चन नंबर इकतीस, नासा के किस मिशन ने चंद्रमा के प्रकाशित धरातल पर पानी की पहली बार पुष्टि की? तो पानी की पहली बार पुष्टि की तो कौन की? तो चलिए इसका आंसर देखिए जान लेते हैं। आंसर आपका इकतीस नंबर क्वेश्चन का हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक, यानी सोफिया। क्या नाम था उसका? सोफिया ने इसका पुष्टि किया। अगला क्वेश्चन नंबर हो जाएगा आपका बत्तीस, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? ये भी आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विश्व पर्यावरण दिवस मनाते हैं, ये वैसे आप जानते होंगे, हाईलाइटेड क्वेश्चन है। तो देखिए ये हो जाएगा आपको पाँच जून को। आंसर क्या हो जाएगा? पाँच जून हो जाएगा। अब दोस्तों कुछ क्वेश्चन जानते हैं। यह जो है आपको पर्यावरण दिवस, ये आपको उन्नीस सौ बहत्तर में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा उन्नीस सौ बहत्तर, इसको हम नोट कर सकते हैं, उन्नीस सौ बहत्तर में पर्यावरण दिवस यानी स्थापित किया गया। महासभा, संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा इसको पर्यावरण जो कार्यक्रम है इसको स्थापित किया गया उन्नीस सौ बहत्तर में। अगला क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तैंतीस, कहता है सही ढूंढिए। इसमें कहता है आपको सही ढूंढने के लिए, तो ऐसा क्वेश्चन में आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए तब आप सही कर सकते हैं। चलिए तो इसका आंसर आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। क्या है आंसर? तीन हो जाएगा। चीनी पानी में घुलनशील है, ये बिल्कुल बात सही है। और ये सब देखिए आपको लगभग लगभग गलत दिया हुआ है, लेकिन ये क्या है? चीनी पानी में घुलनशील है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। अगला क्वेश्चन, जाने माने cricketer allrounder Shane Robert Watson ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा की। उन्होंने किस देश के लिए खेला? शेन वाटसन किस देश के लिए खेला? तो चौंतीस नंबर का आंसर वैसे आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, ऑस्ट्रेलिया। शेन वाटसन कहाँ का है? तो आपका ऑस्ट्रेलिया के लिए खेला। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन संविधान सभा के मसौदा समिति के अध्यक्ष थे? मसौदे समिति का अध्यक्ष कौन था? तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा? आंसर आपको हो जाएगा पैंतीस नंबर क्वेश्चन का आंसर एक, यानी बी आर अंबेडकर मसौदे समिति का अध्यक्ष थे। मसौदे समिति का अध्यक्ष कौन था? तो आपको बी आर अंबेडकर जी। चलिए अगला क्वेश्चन आते हैं।
अगला क्वेश्चन नंबर छत्तीस क्वेश्चन है, राज्यसभा द्वारा नीति निर्देशक सिद्धांत के प्रवर्तन की स्थिति में भारत के नागरिक इसके विरुद्ध कहाँ अपील कर सकता है? तो क्वेश्चन नंबर छत्तीस का आंसर जानते हैं दोस्तों। इसका आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। देखिए, उपयुक्त में से कोई नहीं, इसमें आंसर आपको हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर आपको हो जाएगा उपयुक्त में से कहीं नहीं, कोई नहीं होगा। अगला क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन है आपको, संसद के संयुक्त सदन की अध्यक्षता कौन करता है? संसद के संयुक्त सदन की अध्यक्षता कौन करता है? चलिए इसके बारे में कुछ क्वेश्चन जानते हैं। तो चलिए इसका देखिए आंसर हो जाएगा आपको, इसका आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर चार। अध्यक्षता जब भी करेगा तो आपको लोकसभा अध्यक्ष, और बुलाएगा जब भी कहा जाए कौन बुलाएगा, इस सदन के जो अध्यक्षता है वो आपको करेगा लोकसभा अध्यक्ष, और बुलाएगा कौन? तो बुलाएगा आपको राष्ट्रपति, बुलाता है राष्ट्रपति और अध्यक्षता करता है लोकसभा स्पीकर। अगला question, A B blood group वाले व्यक्ति निम्न में से किस व्यक्ति को रक्तदान कर सकता है? तो दोस्तों वो होता है सर्वदाता रक्त समूह, और ए बी क्या होता है? सर्वग्राही, ए बी सर्वग्राही होता है। चलिए ए बी ब्लड ग्रुप वाले किसको ग्रुप यानी वो रक्त दे सकता है? चलिए इसका आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। किसको दे सकता है? ओनली ए बी को ही दे सकता है। अगला क्वेश्चन नंबर है उनचालीस, वातावरण को गर्म करने में मूल रूप से किसका योगदान सर्वाधिक होता है? वातावरण को गर्म करने के मूल रूप से किसका सर्वाधिक योगदान होता है? साथियों इसका आंसर आपके साथ में शेयर कर रहा हूं फिर से। इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीन, यानी रेडिएशन। रेडिएशन आपका आंसर है। और आज का लास्ट क्वेश्चन होगा चालीस नंबर, जब जस्ता में सल्फ्यूरिक अम्ल डाला जाता है तो निम्न में से कौन सी गैस बनती है? ध्यान से एक बार क्वेश्चन सुनिए। जब जस्ता में सल्फ्यूरिक अम्ल डाला जाता है तो निम्न में से कौन सी गैस बनती है? आइए इसका आंसर जानते हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस का, चालीस का आंसर हो जाएगा आपका दो नंबर ऑप्शन। क्या हो जाएगा? हाइड्रोजन। क्या हो जाएगा दोस्तों? हाइड्रोजन हो जाएगा इसका आंसर। कौन सी गैस बनती है? हाइड्रोजन। साथियों आज की वीडियो में इतना ही था। और एक चीज़ मैं बता दूं, मेरे चैनल के द्वारा बहुत सारा चीज़ का अपडेट मिलते रहता है, तो आप मेरे चैनल से जुड़िएगा और टेलीग्राम से विशेष करके जुड़ जाइएगा, आपको वहाँ से बहुत सारे फायदे होंगे। टेस्ट का आपको क्वेश्चन मिलते रहेगा इधर उधर का, मेरे आसपास जितने इंस्टीट्यूट हैं वहाँ के आपको मिलते रहेगा, तो आप प्रैक्टिस के रूप में कर सकते हैं। तो साथियों, और मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप में एस के झा सर का जो एन टी पी सी का बुक है वो सब का मैं पीडीएफ डालते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल से जुड़ जाइएगा और वहाँ आपको पीडीएफ मिलते रहेगा। थैंक यू साथियों, आज की वीडियो में इतना ही, फिर आते हैं अगले वीडियो में।